नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। इस शीशे का काम बहुत बढ़ने वाला है क्योंकि यूएस भी अब घुस चुका है उस फील्ड में जिसका नाम है जियो इंजीनियरिंग। जी हाँ, आप समझ रहे होंगे कि आपको शीशा क्यों दिखाया जा रहा है। एक्चुअली ये शीशा तो उस तरह का नहीं है जो ये लोग शायद बनाएंगे। These are going to be the reflectors कि सन को आईना दिखाना है। और आखिर ये क्यों चालू हो रहा है, आई मस्ट टेल यू, पिछले काफी सालों से एक दुविधा चल रही थी कि हम अपने global warming को कैसे कंट्रोल करें, और इसको कंट्रोल करने में एक वर्ड आता है जियो इंजीनियरिंग, वेयर हम लोग अपनी ही जियो को इंजीनियर करना चाह रहे हैं या री इंजीनियर करना चाह रहे हैं, ताकि जो भी अल्बीडो हो, जो भी रेनफॉल हो, जो भी आपका हीट डेवलप हो रहा हो, उसको हम कहीं ना कहीं कम करें, डिसिपेट कर दें। यूएस भी इस महारण में उतर चुका है और अभी-अभी खबर आ रही है White House से कि वो चालू करने वाला है कुछ ना कुछ स्पेस में काम, जिससे कि धूप कम आएगी। जब हम सन को आईना दिखाएंगे या ऐसी चीजें करेंगे तो वहीं से आपकी सनलाइट वापस मुड़ जाएगी। अब सवाल यह है कि आखिर ये कैसे हो सकता है? यूएस क्या रोक पाएगा इस सनलाइट को? अगर रोक पाता है तो क्या होगा, और अगर नहीं रोक पाता है तो क्या होगा? आइए समझने की कोशिश करते हैं। सन एकमात्र ऐसा सोर्स जिसने सब कुछ, सारा कुछ एनर्जी दिया है, और उस एनर्जी को आप रोकने की कोशिश कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं रिपरकशंस भी हो सकते हैं। पर पहले समझते हैं कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है। भले आप पेरिस क्लाइमेट डील की बात करिए, भले ही आप intergovernmental panel on climate change की बात करिए, एक बात तय है कि 2 डिग्री सेल्सियस से धरती का टेम्परेचर ब्रीच करने वाला है। अब इस दौरान लोगों ने सोचा कि आखिर किया क्या जाए। लोग तो मान नहीं रहे, वो तो एमिशंस करेंगे ही करेंगे, और इस एमिशंस के कारण एनर्जी ट्रैप भी होगी। पर क्या हम लोग इंजीनियरिंग के मेथड से चीजों को बदल सकते हैं? क्योंकि अगर मेरी सनलाइट ही कम आएगी, अगर मेरी सनलाइट ही कम आएगी धरती तक, तो शायद वो एनर्जी जो ऑलरेडी अर्थ के पास है वो धीरे-धीरे निकलना चालू होगी। इसके लिए इस मेथड्स को कहा जाता है द जियो इंजीनियरिंग मेथड्स, और शायद ये स्पेस से लेके पानी से लेके धरती से लेके हर जगह यूज की जा सकती है। बहुत सारे तरीके हो सकते हैं इसके, जिसमें पहला जो यूएस प्रपोज कर रहा है वो है aerosol injection into the stratosphere. जी हाँ, स्ट्रेटोस्फेयर। जब आप धरती से लगभग 50 किलोमीटर की रेंज के ऊपर उड़ रहे हैं, या फिर अगर आप मान लीजिए 18 किलोमीटर से लेकर 50 किलोमीटर तक की रेंज में है, तो ये रेंज वो है जहां पे you can try to have a very different form of layer. इसी को कहा जाता है ट्रोपोस्फेयर के ऊपर वाली लेयर स्ट्रेटोस्फेयर। यहीं पे आपको ओजोन भी मिलते हैं और यहां पे आपको काफी चीजें मिलती हैं, मतलब 50 किलोमीटर की अवधि है। और इस पूरे भाग में जब आप देखेंगे you will have certain sulphates, sulphur मिलेगा आपको यहां पे, जो यहां काफी दिन तक रहता है। ये सल्फर क्या करता है कि जैसे ही आपका आया सनलाइट, इसको रिफ्लेक्ट कर देता है वापस।
तो यूएस ने पढ़ा और बाकी के देश भी पढ़ रहे हैं कि कैसे हम लोग एरोसोल इंजेक्शन कर सकते हैं एट दिस प्लेस, जिससे जैसे ही सनलाइट आएगी वो इससे रिफ्लेक्ट होकर वापस चली जाएगी, धरती तक आएगी ही नहीं। एक ये तरीका अपनाया जा रहा है, अपनाया जा सकता है। दूसरा तरीका, क्या हम लोग अपने साइरस क्लाउड, जो कि सबसे ऊंचे क्लाउड होते हैं, होते ट्रोपोस्फेयर में ही, पर जो सबसे ऊंचे क्लाउड होते हैं, क्या हम लोग उस पर कुछ कर सकते हैं? जी हाँ, याद रखिएगा, साइरस क्लाउड वो क्लाउड है जो सबसे थिन माने जाते हैं, और थिन माने जाते हैं तो वो सनलाइट को तो आने देते हैं, पर जब हमारी रेडिएशंस अर्थ की निकलती है वहां पे तो उसको पकड़ लेते हैं। इसको बचाने के लिए अगर हम इसको और थिन कर दें तो ये इसको भी पास ऑन होने देंगे, मतलब ज्यादा धरती का आउट रिफ्लेक्शन चालू हो जाएगा। एक दूसरा तरीका साइरस क्लाउड थिनिंग। तीसरा तरीका शायद आप थोड़ा सा समझेंगे बेहतर अगर हम आपको इस इमेज में दिखाने की कोशिश करें, द एरोसोल इंजेक्शन। एरोसोल इंजेक्शन का मतलब है कि हमने एरोसोल छिड़क दिया है। ये प्रोसेस वही है जब वोल्केनिक इरप्शन होता है तो आपके एरोसोल्स पूरे एटमॉस्फेयर में फैलते हैं, और जब तक वोल्केनिक इरप्शन का बढ़िया खासा एक रहता है माहौल बनाता है, वो अच्छा खासा इंपैक्ट रहता है, तब तक जितनी सनलाइट आती है सब रिफ्लेक्ट होती है। यहां तक कि आइस एजेस की शुरुआत में एक जबरदस्त वोल्केनिक इरप्शन होता था और वो पूरा एरोसोल ऊपर एटमॉस्फेयर में कवर हो जाता था, सनलाइट पेनिट्रेट नहीं कर पाती थी, रिफ्लेक्ट कर जाती थी। तो एरोसोल इंजेक्शन भी हो सकता है स्ट्रेटोस्फेयर में या फिर किसी और लेयर पे। आपको यह भी बता दें कि हो सकता है आपके जो मरीन क्लाउड्स हैं, या फिर जब आप ओशन के ऊपर देखेंगे जो कि क्लाउड्स बने हुए हैं, अब ये अगर बरसात नहीं कर रहे हैं या ये थोड़े से इनको अगर हमें और ब्राइट करना है तो क्या किया जाएगा, हम इन पे ले जाके पानी, सॉल्ट वाटर को स्प्रे कर देंगे। The salt water spray on the marine clouds can make it more reflective. अभी सॉल्ट वाटर है, क्लाउड के साथ मिला हुआ है, जैसे ही सनलाइट आएगी इसको भी रिफ्लेक्ट कर देगा बाहर। तो ये तीन मेथड्स हमने देखा। चौथा मेथड हम आपको बताएं, maybe you can use a space reflector. China इसमें बहुत कूद के आगे गया, बोला मैं जाके सीधे स्पेस में रिफ्लेक्टर्स लगा दूंगा। ये रिफ्लेक्टर्स क्या करेंगे, सीधे बाहर भेज देंगे, सन आएगा, रेडिएशन आएगी और उसको बाहर भेज देंगे, यहीं से स्पेस से ही रिफ्लेक्ट कर देंगे। ये उसी तरीके से होगा जैसे हमारे यहाँ ग्लेशियर्स करते हैं या बाकी और भी कोई रिफ्लेक्टिव चीजें वो करेंगे। और इन सब में कॉमन चीज क्या है कि हम लोग धरती पे आने वाली सन के रेडिएशन का जितना परसेंटेज है उसको कम करना चाहते हैं, मतलब हम अल्बीडो को बढ़ाना चाहते हैं। अल्बीडो क्या है? The amount of light that is reflected back. हम इसको बढ़ाना चाहते हैं, अगर ये बढ़ जाएगा तो हमारे लिए फायदा है। एक और तरीका है जिसको शायद आप पहले एक टर्म समझिएगा जिसका नाम है द पारासोल इफेक्ट। द पैरासोल मतलब एरोसोल से रिलेटेड है, द पैरासोल इफेक्ट। ये इफेक्ट अगर कभी आपके सामने एग्जाम में आए तो समझिएगा, this is that effect through which the reflectors और any such reflective surface is sending out the light outside. ये सीधे बाहर भेज देता है, उसको कहा जाता है the parasol effect. This is called as the parasol effect. जब एनर्जी जो आती है वो रिफ्लेक्ट कर दी जाती है बाहर।
इसी के दौरान एक नई चीज है, एक नई टेक्नोलॉजी है जिसका उद्घाटन ऑलरेडी हो चुका है। इसको कहा जाता है आर्टिफिशियल ट्री या द फेक ट्रीज। आप देख सकते हैं बिल्कुल ट्री जैसे नहीं लग रहे हैं ये, पर इनको फेक ट्रीज कहा जाता है क्योंकि इनका भी काम क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करना। इनमें कुछ ऐसी लेयर्स होती है जो कार्बन डाइऑक्साइड को केमिकल रिएक्शन द्वारा एब्जॉर्ब करती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड वहां सॉलिड बन के पड़ा रहता है और धीरे-धीरे उसको हम लोग निकालते हैं फिर और उसको लिक्विड फॉर्म में रखते हैं। तो ये भी एक आर्टिफिशियल ट्री का भी बनना शायद कारगर हो सकता है। पर इन सब के पीछे एक दिक्कत है, इन सब के पीछे एक चुनौती है। हम लोगों ने अभी तक ऐसा कुछ पढ़ा नहीं है कि इन सबको करने के बाद अगर आप एरोसोल स्प्रेड कर देते हैं वो कितने समय तक रहेगा, कहीं वो नीचे आके पोल्यूशन तो नहीं बढ़ाने लगेगा। We have not studied the negative impacts by this time. हो सकता है वो कुछ देर तो रिफ्लेक्ट कर रहा था, उसके बाद वो नीचे ही आ गया और हमारे सांसों में जा रहा है। और हो सकता है उल्टा ही इंपैक्ट पड़ जाए, हो सकता है बहुत बड़ा इंपैक्ट ना पड़े। So since we have not studied कि इसका क्या इफेक्ट पड़ने वाला है नेट हीटिंग पे, हमें थोड़ी सी चुनौती लगता है। दूसरा, आप अगर मिमिक करना चाह रहे हैं नेचुरल प्रोसेसेस को, तो आपके टाइम और आपके पेस पे भी डिपेंड करता है। हर चीज अपने टाइम के हिसाब से हो रही है, अगर आप उसको एक्सपीडाइट कर देंगे तो कहीं ना कहीं दिक्कत तो आएगी। आपने क्लाउड को थिन कर दिया या ब्राइट बना दिया, उससे कोई नई समस्या भी पैदा हो सकती है कि वो धरती पे ही और रिफ्लेक्शन करने लगा। Until we have studied all these things, we cannot venture out into such geoengineering methods. भले ही वो एरोसोल का इंजेक्शन हो, भले वो क्लाउड सीडिंग हो, भले ही वो आपका साइरस क्लाउड का थिनिंग हो, भले स्पेस रिफ्लेक्टर्स हो, और ये सब आप तभी कर सकते हैं जब आपने इनके बारे में ठीक से पढ़ रखा हो, एक अवधि तक समझ रखा हो। अगर, अगर नहीं कर रखा है तो इसको पढ़ने में दिक्कत आ सकती है। उम्मीद है आपको कुछ चीजें क्लियर होंगी आज जियो इंजीनियरिंग मेथड्स के बारे में। यूएस और चाइना दोनों रेस में है, काफी आगे बढ़ चुके हैं और इस काम को कर रहे हैं। भारत अभी इन चीजों में नहीं सोच रहा है, but the time might come कि हम अपने ऊपर रिस्ट्रेन रखते हुए इन चीजों के बारे में थोड़ा रिसर्च चालू कर दें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे कल अगले सेशन में। तब तक इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। और जाते जाते आपको एक दो बात बता दें कि अगर आप अपने अंदर उस जज्बे को देखते हैं तो आप हमसे जरूर जुड़िएगा। और आपके सामने टेलीग्राम ग्रुप है एक, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, चंद्रमौली एस आई आर। आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको वहां सारे अपडेट हम देते रहेंगे। हमारा एक बैच भी है जो ऑलरेडी चालू हो चुका है, दिस इज योर प्रतिज्ञा Batch ओनली फॉर हिंदी। तो आप हिंदी के लिए अगर जुड़ना चाहें तो भी जुड़ सकते हैं। हमारे पास ईएमआई फैसिलिटी भी available, you can go ahead with this and the options have already started with us, you can go ahead. ये कॉम्बैट होने वाला है, जरूर भाग लीजिएगा। अगर आपको लगता है कॉम्पिटिटिव फीलिंग आनी चाहिए तो इसमें जरूर भाग लीजिएगा। We are having this on ninth of July, पचास क्वेश्चन, साठ मिनट, ग्यारह बजे होगा ये, जरूर एनरोल कर लीजिएगा। और एनरोल करते समय आपको एक कोड याद रखिएगा सी एम सी, जिसका आपको लाभ ले सकते हैं। Thank you so much, take care, जय हिंद, बाय बाय।